वाहन चेकिंग के दौरान अवैद गांजे की बड़ी खेब परामत करी गई है ड्रग प्लेडलर गिरपतार है और एक ड्रक को और एक आटो को भी चफ्त किया गया है मामला दली के गेटर कलास थाने का है जापर पलिस टीम पिकट पर वाहन चेकिंग कर रही थी इसी दौरान ड्रग स्टसकरी मामले में दो ड्रग सप्लायर को गिरपतार किया गया आरोपी की गिरपतारी के साथ पुलिस ने इनके कबजे सभारी मातरा में तकिवन 89 किलोग गांजा बरामत किया गया है और आरुपी वसीम बूर लूप से बुलन सर रोड हापूर का रहने वला है बताया जा रहा है कि यह लोग बिहार से ट्रक के जरिये का अंजा लेकर आते थे और यहाँ पर दिली के अलग-अलग ठेकानों पर सप्लाई किया करते थे दिली NCR में की सप्लाई की आती थी वहीं दच्छनी दिली की डीसी पेचंदन चौधनी मामले की जायन के देतों बताया कि दस मार्च को लगबक तीन बजे गुड़ुरु पेट्रोलिंग टीम जिसमें हेड कानेश्टेवल हरीस कानेश्टेवल दीपक कुमार और घटाकरा स्थाने के एसाई बिनोध हेड कानेश्टेवल विपिन कानेश्टेवल जितंदर ब्याटी रोड पर एक पिकट टेकिंग के दोरान थे तभी उनको एक आटो को रोकनी की कोसिस करी गे वहीं दूसी तब जीके के स्थों थे जिकटर गलास्थाने के स्थों मोजू थे उसके बाद उसक एक बरामत हुए जिसमें की गांजा था और उस अरोपी के निसान देही पर दूसरे अरोपी को भी पकड़ लिया गया ये कॉंटेक्स में पिशले हफते अपनी पिकेटिंग काफी दुरुस्त लगाई हुई थी पिकेट चेकिंग लगबख 91 के आसपास पूरे जिले में पिकेट्स लगी थी और जितने भी इंस्पेक्टर्स और जितने भी एसी स्पीस थे उन सब को डिरेक्शन थी पूरे हफ इन्हों ने जब ओवर स्पीडिंग देखा तो तुरंत गरुडा को आगा किया गरुडा वैन ने इस आटो का पीछा किया और एसेचो की टीम ने यू टर्न ले करके दूसरे साइट से उस आटो को रोका जब आटो को रोका तो आटो का ड्राइवर आटो रोक करके उतरके बियाटी के साथ में जो जंगल है उसमें भाग गया हमारी टीम ने उसको लिटरली चेस करके जंगल से निकाला और जब उससे पूछताच की गई तो उसने कहा कि वो रेलवे स्टेशन से आ रहा है तो उसने शुरू में तो गुमराह करने की कोशिश की कि इन बैक्स में उस कारेवाई करने के बाद NDPS Act की जितनी भी प्रोविजन्स हैं उन सब के अनुसार कारेवाई के बाद जब मेजर्मेंट किया गया तो 79 किलो उन्यासी किलो गांजा उसमें प्रकडा गया इमेडिटली FIR रजिस्टर की गई बीस NDPS Act के तहट और इस ड्राइवर का से डीटेल इंटरोगेशन करने के बाद इसने बताया कि लाल कुआ के पास से इसने डिलिवरी ली थी तो सबसीकूंटली हमने पूरी ट्रेल को स्टाबलेश करने की कोशिश की लाल कुआ पे इसने जिस से लिया था जिस ट्रक से लिया था उसके पास नंबर था उसको नाम नहीं पता था उस शक्स का जो हमने नंबर से आइडेंटिटी निकाली और गाड़ी के नंबर से हमने गाड़ी को ट्रैक करने की कोशिश की और हमें सफलता बारा तारीब को मिली जब हम गाड़ी के ड्राइवर तक पहुच पाए। गाडी का ड्राइवर शकील नाम का एक शक्स है जो बुलंद शहर का ही रहने वाला है और ट्रेलर्स और ट्रक्स चलाने का काम करता है यह दिली से बुलंद शहर गाजियाबाद यूपी से समान ले करके दिली से भी समान ले करके आसाम जाता है आसाम से वाया कूच बिहार वा हम नेारीम दिलि में को सपलाई करता था और वसीम इसको फईर्दर सपलाई किया तो हमने इस चेन में दो लोगों को तो आप्रिहंट कर लिया है, शकील को आप्रिहंट किया, वसीम को आप्रिहंट किया, कूछ बिहार में ये बगलू नाम के एक शक से इसकी सप्लाई लिया करता है, अभी हम उस पे काम कर रहे हैं. इस टीम में हमारे गरूडा का स्टाफ था, गरूडा के स्टाफ में हैट कॉंस्टबल हरीष और कॉंस्टबल दीपक, और पुलिस स्टेशन जीके की टीम थी, SHO जीके खुद थे, हैट कॉंस्टबल बिपन, कॉंस्टबल जितंदर और SI विनोथ.